नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vikash Raje shorthand YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Shorthand की, जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनको कोमा, Fullstop, प्रश्नवाचक चिन्ह तथा योजक चिन्ह, इन सब चिन्हों में आप सब में से कई लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। साथ ही इस वीडियो में मैं आपको पैरा के बारे में भी बताऊंगा। दोस्तों, मैं आप सभी से एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि यदि आप अभी थोड़ा सा भी बिजी हैं तो कृपया करके इस वीडियो को ना देखें। जब भी आप बिल्कुल फ्री हों तभी इस वीडियो को देखें, जिससे आपको बिल्कुल सब कुछ समझ में आ जाएगा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि भविष्य में आपकी कभी व्याकरण त्रुटि या गलती नहीं होगी। इसलिए आप सभी को अच्छे से कोमा, Fullstop, प्रश्नवाचक चिन्ह और योजक चिन्ह को सीखना है तो आप बिना स्किप किए एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाएं तथा शेयर ज़रूर करें। गाइस, वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन मैं इतना कंफर्म कह सकता हूं कि यदि आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते हैं तो आपकी कभी कोमा, Fullstop की गलतियां बिल्कुल नहीं होंगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले Fullstop के बारे में बताता हूं, जिसे हिंदी में विराम चिन्ह बोला जाता है। मैं आपको Fullstop के बारे में एक ऐसी बात बताता हूं जो शायद ही आपको कोई और टीचर बताता हो। ये बात मैं केवल सिर्फ अपने अनुभव के हिसाब से बता रहा हूं आपको। ओके गाइस, फर्स्ट पॉइंट है, अगर आपको सारे पूर्ण विराम सही करने हैं तो ये आपकी व्याकरण की क्षमता के ऊपर है कि आपको हिंदी व्याकरण कितनी आती है और सेंटेंस को कितनी जल्दी आप समझ सकते हो। सेकंड है, आपको प्रतिदिन न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए 10 से 15 मिनट, और देखना चाहिए आपको कि उसमें किस तरह Fullstop का यूज किया गया है। इन दोनों बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
थर्ड पॉइंट है जो कि आपको सभी को पता ही होगा, जहाँ पर आपको लगे कि एक कार्य या सेंटेंस या विचार पूरा हो गया है तब वहीं पर पूर्ण विराम लगाना चाहिए। आधे कार्य, सेंटेंस या विचार पर बिल्कुल नहीं लगाना है आपको। जैसे आप एग्जाम्पल देखिए, रमेश भोपाल जा रहा है, यहाँ पर एक विचार समाप्त हो गया है, रमेश भोपाल जा रहा है, तो मतलब कि सेंटेंस खत्म हो गया है। देन सेकंड, रमेश कल भोपाल जाएगा लेकिन आज उसे अपना काम पूरा खत्म करना होगा। यहाँ पर कल भोपाल जाएगा, यहाँ पर कल भोपाल जाएगा के बाद पूर्ण विराम नहीं लगेगा क्योंकि कार्य अधूरा है और लास्ट में लगेगा क्योंकि वो अपना कार्य खत्म करके जा चुका होगा। आप वीडियो पॉज करके अच्छे से समझ लीजिए कि किस तरह आपको पूर्ण विराम का यूज करना है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको पूर्ण विराम में परफेक्ट बनना है तो आप जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि न्यूज़पेपर को पढ़ें और पूर्ण विराम देखें। सेकंड है हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह। जैसा कि आपको इसके नाम से ही पता चल रहा होगा कि यह प्रश्नों से संबंधित है। जिन वाक्यों में कोई प्रश्न पूछा जाए या किसी से कोई बात पूछी जाए उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में किसी भी वस्तु या किसी भी व्यक्ति के बारे में प्रश्न पूछकर उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। और आप हमेशा ध्यान रखना, जब कहीं कोई भी प्रश्न वाली बात पूछी जाए या कही जाए तो बात खत्म होने पर हमेशा प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है। कुछ एग्जाम्पल देखिए आप इसी के। फर्स्ट है, तुम्हारा घर कहाँ है, क्वेश्चन पूछ रहा है उससे, तो प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा लास्ट में। सेकंड है, तुम घर कब जाओगे, ये भी क्वेश्चन है। थर्ड है, क्या तुम मेरे साथ बाजार चलोगे, स्टार्टिंग में क्या आ गया है तो इसका मतलब है कि क्वेश्चन पूछ रहा है, तो लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह जरूर लगेगा। ठीक है। फोर्थ है, भारत की राजधानी क्या है, मतलब कि ये भी क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट है योजक चिन्ह। योजक चिन्ह को अंग्रेजी में हाइपन मार्क बोलते हैं। फर्स्ट है, योजक शब्द का प्रयोग उस जगह किया जाता है जहां आप अगर एक वर्ड को लिखते हैं तो दूसरा वर्ड अपने आप आ जाए। जैसे माता पिता, रहन सहन, आना जाना, जय पराजय।
यदि आप एक वर्ड को लिख लेते हैं और दूसरा अपने आप आपके आपके दिमाग में या मुंह पर आ जाए बोलने में, तो वहाँ पर योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है दोनों वर्डों के बीच में। सेकंड है, लगातार दो बार आने वाले शब्दों के बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे अलग अलग साथ साथ। जो लगातार वर्ड आते हैं दो एक जैसे, तो उनके बीच में हमेशा योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। थर्ड है, किसी की तुलना करने या समानता बताने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। समानता करने और तुलना करने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। सा, सी, से के लिए, जैसे कौन सी, चांद सा चेहरा, बहुत से, इनके बीच में हमेशा योजक चिन्ह आएगा ही आएगा। नेक्स्ट फोर की बात करते हैं पैराग्राफ के बारे में कि पैराग्राफ का प्रयोग या उपयोग कहाँ किया जाता है, कहाँ नहीं किया जाता है। फर्स्ट है, स्टार्टिंग में हमेशा पैरा दिया जाता है, ये तो आप सभी को पता ही होगा। सेकंड है, अगर नेक्स्ट पैरा आता है तब उसे स्टार्ट वहाँ से करना है जहाँ आपने पहले फर्स्ट पैरा का यूज किया है, मतलब कि आपको बीच से या जहाँ लाइन ख़त्म होती है उसके नीचे से बिल्कुल नहीं करना है। जहाँ से आपने फर्स्ट पैरा दिया है उसी के नी, जस्ट नीचे से आपको पैरा, अगला पैरा स्टार्ट करना है। ओके, थर्ड पॉइंट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बात ये है कि पैरा कभी भी नहीं बोला जाता है। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि पैरा को बहुत से लोग बोलते हैं, मैं खुद भी बोलता हूँ, पर पैरा कभी नहीं बोला जाता है, बल्कि तीन चार या पाँच सेकंड रुका जाता है, लेकिन पैरा नहीं बोला जाता है। अगर कोई भी डिक्टेटर बीच में रुकता है तो समझना कि वहाँ पर पैरा है। नाउ देन, आज की हमारी वीडियो का लास्ट टॉपिक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए, कॉमा का प्रयोग कहाँ किया जाता है और कहाँ नहीं। फर्स्ट पॉइंट है इसका, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि हिंदी में कॉमा को कॉमा नहीं बल्कि कामा बोला जाता है, कॉमा नहीं कामा बोला जाता है, ठीक है। कॉमा वर्ड की उत्पत्ति ग्रीक शब्द से हुई है।
जिसका अर्थ होता है किसी वाक्य का छोटा सा भाग। सेकंड, कामा का प्रयोग वाक्य के बीच में ठहराव या थोड़ी देर रुकने के लिए किया जाता है। थोड़ा सा ठहरने या रुकने के लिए कामा का प्रयोग किया जाता है। तीसरा पॉइंट है, किसी वाक्य को पूरा करने के लिए कम समय के लिए रुके तब अल्पविराम का प्रयोग किया जाता है। कम समय के लिए रुकेंगे तब अल्पविराम का प्रयोग होता है तथा उसके बाद पूर्ण विराम लगता है। जैसे मोहन मुझे तुमसे बात करनी है, मोहन के बाद इसमें कॉमा लगेगा एंड then last में Fullstop लगेगा। सेकंड देखिए, माँ मैं बाजार जा रहा हूँ, तो इसमें माँ के बाद कॉमा जरूर लगेगा। थर्ड देखिए, क्या तुम बाजार जाओगे? हाँ मैं बाजार जाऊंगा। तो प्रश्नवाचक चिन्ह भी लग गया इसमें क्या के लिए, और हाँ के बाद कॉमा भी लग गया है और then last में Fullstop. फोर्थ है, कई संज्ञाओं, संख्याओं या एक ही समूह की सूची के शब्दों के बीच में भी अल्पविराम का प्रयोग किया जाता है। संज्ञाओं, संख्याओं या एक ही समूह की सूची के शब्दों के बीच में अल्पविराम का प्रयोग किया जाता है, लेकिन ऐसे अंतिम दो शब्दों के बीच में और का प्रयोग किया जाता है। मतलब लास्ट में जो दो वर्ड आते हैं तो उनमें के और का प्रयोग किया जाता है, कॉमा का प्रयोग बिल्कुल नहीं किया जाता। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल देखिए आप, मैंने बाजार से सब्जी, फल, मिठाइयाँ और चॉकलेट खरीदी। मतलब कि सब्जी, फल, मिठाइयाँ के बीच में कॉमा लगेगा और मिठाइयाँ, चॉकलेट के बीच में और लगेगा, यहाँ पर कॉमा नहीं लगेगा लास्ट में। ठीक है। सेकंड, राम, मोहन, सोहन और सुरेश भोपाल जा रहे हैं। राम, मोहन, सोहन के बीच में कॉमा लगेगा, सोहन और सुरेश के बीच में नहीं लगेगा, और लगेगा इनके बीच में, क्योंकि ये लास्ट के दो वर्ड हैं जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। पांचवा पॉइंट है, संख्याओं में भी इसका प्रयोग होता है। जैसे एक, दो, तीन, चार, तो इनके बीच में भी कॉमा का बिल्कुल प्रयोग होगा। सेकंड पॉइंट है, 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी मिली थी, तो 15 अगस्त के बाद हमेशा कॉमा आएगा। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ 15 अगस्त लिखा है मैंने, कुछ कुछ भी हो सकता है, 15 अगस्त, 15 तारीख, कुछ भी हो सकता है।
नेक्स्ट छठा पॉइंट है, अगर कोई भी नाम वस्तु लगातार आते हैं तो उनके बीच में हमेशा कॉमा आता है। नाम और वस्तु लगातार आएंगे तो उनके बीच में हमेशा कॉमा आएगा ही आएगा। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि कुछ योजक चिन्ह और कॉमा वाले वर्ड साथ में आ जाते हैं, योजक चिन्ह वाले और कॉमा वाले वर्ड साथ में आ जाते हैं तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है हमारे मन में कि कहाँ पर कॉमा आएगा, कहाँ पर योजक चिन्ह आएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, सोना, उठना, नहाना, खाना पीना। तो आप में से कई लोग ऐसे हैं जिनके मन में प्रश्न उठता है कि खाना पीना तो एक योजक चिन्ह वाला वर्ड है, इनके बीच में योजक चिन्ह आना चाहिए, लेकिन अगर स्टार्टिंग में कॉमा वाले वर्ड आ रहे हैं तो इनके बीच में योजक चिन्ह बिल्कुल नहीं लगेगा, आपको कॉमा ही लगाना पड़ेगा। अगर लगातार हाइपन वाले वर्ड आते हैं तो उनके बीच में कॉमा आएगा। अगर लगातार हाइपन वाले वर्ड आएंगे तो उनके बीच में कॉमा आएगा। जैसे रहन सहन, खान पान, आना जाना, माता पिता। तो रहन सहन के बाद कॉमा आएगा, खान पान के बाद कॉमा आएगा, आना जाना के बाद कॉमा आएगा, माता पिता के बाद Fullstop आएगा। सातवां पॉइंट है, किसी के द्वारा कहे गए शब्दों को लिखते हैं तो कामा का प्रयोग किया जाता है, अगर छोटी की ना लिखा हो तो। कोई भी अगर कुछ भी बोलता है या कहता है तो उसके बीच में कामा का प्रयोग किया जाता है, अगर छोटी की नहीं है तो, बड़ी की है तो बिल्कुल लगेगा। जैसे मोहन ने कहा वह इंदौर नहीं जाएगा, तो ये देखिए मोहन ने कहा, तो इसके बाद कॉमा आएगा एंड then last में Fullstop आएगा। सेकंड है, राहुल ने कहा कि वह इंदौर नहीं जाएगा। राहुल ने कहा कि वह इंदौर नहीं जाएगा, तो छोटी की आई है तो यहाँ पर कॉमा का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं होगा, केवल बड़ी की जहाँ पर आती है वहाँ पर कॉमा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आठवां पॉइंट, जो कि आपको आना ही चाहिए, सभी को पता होना चाहिए कि किस किस के पहले, कौन कौन से वर्ड के पहले हमेशा कॉमा का प्रयोग किया जाता है। हमेशा ही बिल्कुल आपको इन वर्ड के पहले कॉमा का प्रयोग करना है तो करना ही है, ठीक है। फर्स्ट है बल्कि, बिल्कुल, क्योंकि, परंतु, किंतु, इन सब वर्डों से पहले हमेशा कॉमा का प्रयोग किया जाता है। लेकिन जो कि एक इम्पोर्टेंट वर्ड है, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। लेकिन अपने आप में ही एक कॉमा है। अगर आप लेकिन से पहले कॉमा नहीं लगाएंगे तो कोई बात नहीं है, आपकी गलती नहीं की जाएगी। इसलिए क्योंकि लेकिन भी अपने आप में ही एक कॉमा होता है जो कि वर्डों को जोड़ने का काम करता है। ठीक है गाइस, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना काफ़ी है। उम्मीद है कि आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा तथा आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे शॉर्ट हैंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाएं तथा शेयर ज़रूर करें। आप सभी बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ जुड़ने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।